Hello guys, welcome to exam for you. आपने बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक किया है। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का आपका एग्जाम समाप्त हो चुका है, आंसर की आ चुकी है। सभी के मन में डाउट है कि आपकी कट ऑफ कितनी जाने वाली है, कि आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। कुछ स्टूडेंट मैसेज कर रहे हैं कि सर आप कट ऑफ लेकर आएँ क्योंकि आपकी कट ऑफ काफ़ी सटीक रहती है, हम फिजिकल की तैयारी शुरू कर देंगे। तो दोस्तों मैं आपके लिए एक कट ऑफ लेकर आया हूँ। अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। इस वीडियो में मैं आपके सभी डाउट सोल्व कर दूंगा कि आपकी कट ऑफ क्या रहने वाली है, फिजिकल कैसे करें, रिजल्ट कब आ जाएगा। तो आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की पल पल की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों आपका रिटन एग्जाम समाप्त हो चुका है, अब फिजिकल की तैयारी है। तो फिजिकल कैसे करें? फिजिकल आप बिना मेजरमेंट की जानकारी के बिल्कुल ना करें। मेल अपने मेजरमेंट के हिसाब से रेस करें और फीमेल अपने हिसाब के अपने मेजरमेंट के हिसाब से दौड़ें। जो भी आपका क्राइटेरिया है मैं आपको आगे बताऊंगा मेल और फीमेल का। तो मेल फीमेल का क्राइटेरिया देख लेते हैं पहले क्या क्या फिजिकल होने वाला है आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में। जो अप टू थर्टी ईयर्स तक के जो मेल है उनके लिए सोलह सौ मीटर छः मिनट में पूरी करनी है। लॉन्ग जंप उनके लिए चौदह फीट है, हाई जंप उनके लिए तीन फीट नौ इंच है। वहीं थर्टी टू फोर्टी ईयर्स के जो मेल है सात मिनट में उनका सोलह सौ मीटर, तेरह फीट लॉन्ग जंप और हाई जंप तीन फीट छः इंच। अबव फोर्टी ईयर्स के जो मेल है आठ मिनट में उनको सोलह सौ मीटर करनी है। इसमें सभी एक्स सर्विस मैन आ गए। बारह फीट उनके लिए लॉन्ग जंप है, हाई जंप है तीन फुट तीन इंच। दोस्तों आप फिजिकल क्राइटेरिया के हिसाब से स्टार्ट कर दें, काफ़ी कम समय बचा हुआ है आपका, फरवरी में फिजिकल होना है। कट ऑफ मैं बता दूंगा, अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो फिजिकल में देरी ना करें, अभी से फिजिकल की तैयारी में लग जाएं अगर आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की वर्दी चाहिए। फीमेल क्राइटेरिया देख लेते हैं क्या क्या रिक्वायरमेंट है आपकी। अप टू थर्टी ईयर्स तक की जो फीमेल है आठ मिनट में उनको करनी है सोलह सौ मीटर रेस। दस फीट है उनके लॉन्ग जंप, तीन फीट है उनके लिए हाई जंप। फीमेल जो है रेस में पीछे रह जाती है तो आप रेस पर काफ़ी ध्यान दें। लॉन्ग जंप हाई जंप में आपको तीन तीन चांसेस दिए जाएंगे। अगर आप तीन चांसेस में कोई भी एक में क्वालिफाई कर जाते हैं या एक में आप क्लियर कर जाते हैं तो आपका एलिजिबल हो जाएगा, आप नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई कर जाओगे, नहीं तो आप बाहर हो जाओगे। तीन चांसेस में से एक में आपको क्लियर करना है। वहीं अप टू थर्टी ईयर्स तक की जो फीमेल है थर्टी टू फोर्टी ईयर्स नौ मिनट में सोलह सौ मीटर, नौ फीट उनके लिए लॉन्ग जंप है, दो फुट नौ इंच उनके लिए हाई जंप है। अबव फोर्टी ईयर्स की जो फीमेल है यानी सभी एक्स सर्विसमैन फीमेल आ गई, दस मिनट में सोलह सौ मीटर, आठ फीट लॉन्ग जंप है और दो फुट छः इंच उनके लिए हाई जंप है। तो दोस्तों मैंने आपको क्राइटेरिया बता दिया क्या क्या क्राइटेरिया मांगा हुआ है आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की भर्ती में, जो फिजिकल होना है। अब फिजिकल की बारी है, रिटर्न एग्जाम आप सभी का हो चुका, आंसर की आपकी आ चुकी, सभी ने अपने आंसर भी मिला लिए। कट ऑफ मैं बता दूंगा अभी कि अगर आपकी इतनी कट ऑफ आ रही है कैटेगरी वाइज तो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। तो मेल अनरिजर्व कैटेगरी में साठ से पैंसठ नंबर अगर आप लेकर आ रहे हैं, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन अगर आपके सत्तर से पिचहत्तर आ रहे हैं, दोस्तों पाँच नंबर सभी अपने ऐड कर कर जरूर चलें। किसी को आठ दस नंबर भी मिल सकते हैं शिफ्ट वाइज, लेकिन पाँच मिनिमम नंबर है आपके। मेल ईडब्ल्यूएस सेक्शन में पचपन से साठ नंबर, पैंसठ से सत्तर अगर आपके आ रहे हैं आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। मेल ओबीसी में अट्ठावन से तिरसठ, अड़सठ से तिहत्तर। मेल एससी में पचपन से साठ, पैंसठ से सत्तर अगर आपके नंबर आ रहे हैं। मेल एसटी में पचपन से साठ, पैंसठ से सत्तर। दोस्तों मेल कैटेगरी में बता दिया मैंने सभी कैटेगरी। अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो आज इसे फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें, बिल्कुल भी देरी ना करें। अगर आपको वर्दी चाहिए, गवर्नमेंट जॉब चाहिए कोरोना काल में, तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। जो भी स्टूडेंट एक महीने में जितनी मेहनत कर देगा उसको वर्दी मिल जाएगी। वहीं फीमेल अनरिजर्व कैटेगरी में देख लेते हैं, पचपन से साठ, पैंसठ से सत्तर अगर आपके नंबर आ रहे हैं आफ्टर नॉर्मलाइजेशन तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों आप जितनी वीडियो देखोगे उतने कंफ्यूज हो जाओगे, जितनी आप नई नई बातें देखोगे उतनी कंफ्यूज हो जाओगे। अगर मैं ये बातें बता रहा हूँ आपको, अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो बिना झिझक तैयारी शुरू कर दें फिजिकल की। वहीं फीमेल कैटेगरी में पचास से पचपन नंबर, साठ से पैंसठ अगर आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपके आ रहे हैं। वहीं फीमेल ओबीसी तिरपन से अट्ठावन, तिरसठ से अड़सठ अगर आपके नंबर लेकर आ रहे हैं तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों ये मैंने जो आपके लिए कट ऑफ लेकर आया हूँ, काफ़ी एनालिसिस करके प्रीवियस ईयर आपके पेपर देखकर, इस साल के जो पेपर आए हैं सभी को एनालिसिस करके मैंने कट ऑफ रखी है। और नॉर्मलाइजेशन के बाद मैंने तभी ये कट ऑफ रखी है आपके, किसी में पाँच नंबर बढ़ रहे हैं, किसी में आठ, किसी में दस। वहीं फीमेल एससी कैटेगरी में पचास से पचपन, साठ से पैंसठ अगर आपके नंबर आ रहे हैं। वहीं फीमेल एसटी कैटेगरी में साठ से पैंसठ, पचास से पचपन बिना नॉर्मलाइजेशन के, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन साठ से पैंसठ। अगर आप दोस्तों इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो फिजिकल की तैयारी आज से ही शुरू कर दें। अगर आपको नौकरी चाहिए तो आज इसे आप वीडियो देखकर फिजिकल की तैयारी शुरू कर देंगे। दोस्तों रिटर्न एग्जाम हो चुका, फिजिकल की तैयारी है, जो बच्चा इस मेहनत कर लेगा उसको वर्दी मिल जाएगी। आंसर की आपकी आ चुकी है, रिजल्ट आपका जनवरी तक आ जाएगा, बीस जनवरी तक, बीस नहीं तो पच्चीस जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा।
तो ये देख लो, आपका RESULT भी बड़ी जल्दी आने वाला है। फरवरी में आपका फिजिकल होगा, हंड्रेड परसेंट फरवरी में होगा, यानी एक महीने से कम समय आपका बचा हुआ है। जो भी बच्चा इस इन दिनों में मेहनत कर लेगा वही सरकारी नौकरी ले जाएगा। फिर ये मत बोलना कि सर आपने नहीं बताया कट ऑफ हमारी इतनी जाएगी, ऐसे जाएगी, हम इतने नंबर लेकर आए कि फिजिकल की तैयारी। बार बार मैं आपको बोल रहा हूँ, एक महीने से कम समय बचा हुआ है, अगर आप इतने नंबर लेकर आ रहे हैं तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। अगर आपको कोई क्वेश्चन डाउट क्वेरी रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब किए बिना मत जाए। EXAM 4U को पल पल की अपडेट आपको मिलती रहेगी हमारे चैनल पर। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।